नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, 2022 का WCL का यूनियन मेंबरशिप का दूसरा चरण समाप्त हो चुका है और दूसरे चरण में जो कि 4 यूनियन WCL में मेंबरशिप करती है, HMS, BMS, आईटक और इंटक। ये ऐसे मेंबर हैं जो मेंबरशिप करती हैं WCL में, यानी कि वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड में। पिछले 40 वर्ष का इतिहास रहा है। 2018 तक की अगर हम बात करें तो इंटक नंबर 1 की यूनियन हमेशा से रही है, लेकिन 2018 के बाद सिचुएशंस बदलते गए और ऐसी क्या सिचुएशंस बदली कि 2021 में पहली बार जो 40 वर्षों से लगभग नंबर 1 की यूनियन थी वो सबसे आखिरी यूनियन हुई, जिसका नाम है इंटक। दोस्तों, हम आंकड़ों की तरफ अगर आते हैं तो आपको हम बता दें कि HMS union इस वर्ष 2022 में 9,852 मेंबरशिप की है और पिछले वर्ष 9,523 मेंबरशिप HMS ने किया था, यानी कि पिछले वर्ष से इस वर्ष 339 मेंबरशिप HMS ने ज़्यादा किया है। और BMS की बात करें तो BMS इस वर्ष 8,482 मेंबरशिप किया है, या कि जो कि पिछले बार 9,026 मेंबरशिप किया था। यानी कि 2021 से 2022 की बात करें तो BMS लगभग 544 मेंबरशिप उसकी कम हो गई 2022 में। और उसी प्रकार अगर हम आईटक की बात करें तो इस वर्ष यानी कि 2022 में 7,036 मेंबरशिप आईटक ने किया और 2021 में 7,183 मेंबरशिप आईटक ने किया था, यानी कि इस वर्ष लगभग 147 मेंबरशिप आईटक के भी कम हुए हैं। और उसी प्रकार हम इंटक की बात करें जो कि 2018 तक पहले नंबर की यूनियन रही है WCL में, उसकी बात करें तो इस वर्ष सबसे कम मेंबरशिप इंटक का 2022 में हुआ है। और उसी प्रकार 2021 में बात करें तो इंटक का मेंबरशिप 7,113 था। ये सारे आंकड़े एक अनुमानित है, लगभग है, दो चार आगे पीछे हो सकते हैं। लगभग 2021 और 2022 में इंटक के एक बड़े आंकड़े के साथ पीछे हैं, यानी कि जो यूनियन 40 वर्ष से नंबर 1 पे रही उसके अलावा कोई नंबर 1 पे नहीं होता था। आज उसकी हालत इतनी दयनीय क्यों है, ये अपने आप में एक सोचने वाली बात है। दोस्तों, जैसा कि सभी जानते हैं, 2018 में कोयला श्रमिक सभा HMS के अध्यक्ष पद पर विराजमान हुए शिव कुमार यादव जी, और ऐसा माना जाता है कि इनके आने के बाद HMS चौथे नंबर पे थी पहले से, और इनके आने के बाद लगातार चौथे से तीसरे, तीसरे से दूसरे और 2021 में पहली बार प्रथम क्रमांक पे आई और वो इतिहास बना और इतिहास इस बार फिर बना कि 2022 में ये यूनियन फिर प्रथम क्रमांक पे ही है।
सबसे पहले तो मैं अपने WCL के सभी कामगार भाइयों को पहले पर बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद दूंगा कि उनका प्यार आशीर्वाद हम लोगों पे दूसरी बार फिर से मिला है। और पूरे WCL के इतिहास में HMS हमारा हमेशा तीसरे चौथे नंबर पे रहता था, लेकिन पिछले बार हम प्रथम क्रमांक में आए थे। उस समय लगभग हम 500 की लीड से थे, हमारे दूसरे नंबर पे BMS union थी। इस बार कामगार भाइयों ने अपना भरपूर आशीर्वाद दिया और इस बार लगभग 1500 की लीड हमारी सेकंड नंबर की यूनियन से है और हम लोग प्रथम क्रमांक में आए हुए हैं। इस सभी के लिए हमारे जितने WCL के कर्मचारी भाई हैं और बहनें हैं और हमारे अधिकारी, इन सब का सहयोग लगातार हम लोगों को मिलता रहा है। उसी के कारण हम लोग यह प्रथम क्रमांक में आए हैं।
सर, कुछ यूनियन के पदाधिकारियों ने आलोचना की सीमा तक क्रॉस कर दी इस बार, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
वही हमारे लिए बोलते मंत्र रहा। जितना हमारा लोगों ने विरोध किया, जितना हमें बदनाम करने की कोशिश किया, जितना हमारे को नीचे लेवल पे लोगों ने जाकर बोला, उसी को कामगार, क्योंकि कामगार तो हमारा जागृत है और एक एक चीज़ वो जानता है अच्छे और बुरे के बारे में, इसलिए हमें किसी को सफाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ी। जितना विरोधी या दूसरे संगठन के लोगों ने हमारी बुराई की, कामगारों ने उतना ही हमको ज़्यादा वोट के माध्यम से हमें आगे बढ़ाया।
पिछली बार BMS second number पे थी और इस बार भी BMS second number पे है। वो कौन से लोग हैं और यूनियन में कैसे काम करते हैं, इस पे भी एक बड़ा असर पड़ता है कि आपका शीर्ष नेतृत्व कैसा है, ये लोग समझते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लोगों के बीच रह के मजदूरों के हित के, कर्मचारियों के हित के लिए काम करते हैं, और कुछ लोग मजदूरों के बीच होकर ही मजदूरों के साथ में गुंडागर्दी करके भी मेंबरशिप करते हैं। दोनों में फ़र्क है और कौन कैसे करते हैं ये तो कर्मचारी ही जानते होंगे। लेकिन अब 2023 में क्या होता है, लोगों की नज़र इस पे है। आप देखते रहें INBCN news, Veer Singh के साथ।